हेलो स्टूडेंट्स, हमने Uttarakhand एक समग्र अध्ययन जो कि क्या है, केसरी नंदन त्रिपाठी की बुक है। ये बुक मैंने आपको बताया था, कल हमने इसको स्टार्ट किया था और मैंने आपको बताया था कि ये क्या है, ये Uttarakhand राज्य के, Uttarakhand स्टेट के जितने भी एग्ज़ाम्स होते हैं, ठीक है, चाहे वो क्या हो ग्रुप डी का एग्ज़ाम हो, चाहे फिर वो ए लेवल का एग्ज़ाम हो, सारे एग्ज़ाम्स में क्या है, अगर Uttarakhand की जीके आती है तो उसके जो भी क्वेश्चन हैं वो क्या हैं, ज़्यादातर इस बुक से आते हैं। तो स्टूडेंट, अगर आप Uttarakhand स्टेट का कोई भी एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आप इस बुक को नहीं छोड़ सकते हैं, ठीक है। इस बुक को पढ़ना आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। तो I hope student कि आप सब इसको पढ़ेंगे। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। जैसा कि स्टूडेंट कल मैंने आप कल मैंने आपको बताया था कि मैंने इसको, इसका बेसिक Introduction कर दिया था कि जो Uttarakhand है वो दो मंडलों से मिलकर बना है, जिसमें कि एक कुमाऊं मंडल आता है और दूसरा गढ़वाल मंडल कहलाता है। और मैंने बताया था कि जो कुमाऊं मंडल है उसमें कितने ज़िले हैं, उसमें सिक्स डिस्ट्रिक्ट्स आते हैं, और जो गढ़वाल मंडल है उसमें क्या है, उसमें सेवन डिस्ट्रिक्ट्स आते हैं। और स्टूडेंट फिर मैंने बताया था कि जो कुमाऊं का मुख्यालय है, जो सेंटर है वो नैनीताल में है, और जो गढ़वाल मंडल है उसका सेंटर पौड़ी गढ़वाल में है। और स्टूडेंट जो कुमाऊं मंडल है उसकी, उसका जो एस्टेब्लिशमेंट हुआ था वो 1854 में किया गया था, और गढ़वाल मंडल का जो एस्टेब्लिशमेंट है वो 1969 में किया गया था। गढ़वाल मंडल का 1969 में एस्टेब्लिशमेंट किया गया और जो कुमाऊं मंडल है उसका 1854 में एस्टेब्लिशमेंट किया गया। और स्टूडेंट जो ये कुमाऊं मंडल है इसमें सिक्स डिस्ट्रिक्ट्स आते हैं, जिसमें कि नैनीताल, अल्मोड़ा, पिथौरागढ़, उधम सिंह नगर, बागेश्वर और चंपावत आते हैं। और स्टूडेंट मैंने क्या है इस लेक्चर में Uttarakhand का जो मैप है उसको दिया है, तो हम क्या है इनको एक बार अपने मैप में इन सारे डिस्ट्रिक्ट्स को देख लेंगे ताकि हमें, अम, क्या हो मैप के बारे में भी, अम, पता हो। तो स्टूडेंट सबसे पहले हम बात करते हैं कुमाऊं मंडल के जो सिक्स डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनकी। सबसे पहले है नैनीताल डिस्ट्रिक्ट। तो मैप में नैनीताल डिस्ट्रिक्ट कहाँ पर है, ये है, यानी ये क्या है थोड़ा सा इंडिया वो उसके जो Uttarakhand है उसके क्या है, Uttarakhand के लगभग साउथ में है नैनीताल, ठीक है। और फिर आता है दूसरा जो कि कुमाऊं मंडल, मंडल का ही डिस्ट्रिक्ट है अल्मोड़ा, नैनीताल के नॉर्थ में है अल्मोड़ा। फिर अल्मोड़ा के अल्मोड़ा से भी क्या है, फिर अल्मोड़ा के भी नॉर्थ में आता है बागेश्वर और उसके बाद पिथौरागढ़। ये क्या है, ये सभी ज़िले किस में आते हैं, कुमाऊं मंडल में आते हैं। और स्टूडेंट नैनीताल से भी साउथ में क्या है, उधम सिंह नगर है। तो ये कितने ज़िले हो गए, हमने ये अभी एक और बचा है चंपावत डिस्ट्रिक्ट। अब ये कितने हो गए, अब ये सिक्स डिस्ट्रिक्ट्स हो गए जो कि कुमाऊं मंडल में आते हैं। ठीक है, इसमें क्या क्या पढ़े हमने, सबसे पढ़े सबसे पहले पढ़ा हमने नैनीताल, उसके बाद अल्मोड़ा, बागेश्वर, पिथौरागढ़, उधम सिंह नगर और चंपावत। ठीक है, ये सिक्स डिस्ट्रिक्ट्स आते हैं कुमाऊं मंडल में, नैनीताल, अल्मोड़ा, पिथौरागढ़, उधम सिंह नगर, बागेश्वर और चंपावत। स्टूडेंट अब हम बात करते हैं गढ़वाल मंडल की। गढ़वाल मंडल में सेवन डिस्ट्रिक्ट्स हैं और गढ़वाल मंडल का जो मुख्यालय है वो पौड़ी गढ़वाल में है और जो गढ़वाल मंडल है उसकी उसका जो एस्टेब्लिशमेंट किया गया था वो 1969 में किया गया था। तो स्टूडेंट अब हम गढ़वाल मंडल के डिस्ट्रिक्ट्स को मैप में उनकी लोकेशन को देखेंगे। स्टूडेंट सबसे पहले हम देखेंगे गढ़वाल मंडल में चमोली डिस्ट्रिक्ट को, उसके बाद उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट को जो कि सबसे नॉर्थ में है, और उसके बाद देखेंगे हम देहरादून को। देहरादून भी किस में आता है, गढ़वाल मंडल में आता है। उसके बाद पौड़ी गढ़वाल, ये देख रहे हैं आप पौड़ी गढ़वाल, फिर टिहरी गढ़वाल और फिर रुद्रप्रयाग। इस प्रकार से हमारे ये कितने हो गए, सेवन डिस्ट्रिक्ट्स हो गए। और इसमें एक और बचा है हरिद्वार। अब ये कितने हो गए, सेवन डिस्ट्रिक्ट्स हो गए हमारे गढ़वाल मंडल के। तो स्टूडेंट इस तरीके से क्या है, कुमाऊं मंडल के सिक्स डिस्ट्रिक्ट्स और गढ़वाल के सेवन डिस्ट्रिक्ट्स टोटल मिलाकर क्या हैं, Uttarakhand में कितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं, थर्टीन डिस्ट्रिक्ट्स हैं पूरे स्टेट में। तो स्टूडेंट हमने इनको मैप में देख लिया। तो एक बार जो Uttarakhand है उसकी एक्सटर्नल बाउंड्रीज़ को भी देख लेते हैं कि जो Uttarakhand है उसके नॉर्थ में क्या है, हिमाचल प्रदेश है। ठीक है, आप नॉर्थ में देख रहे होंगे हिमाचल प्रदेश है। और Uttarakhand के ईस्ट में क्या है, चाइना बॉर्डर लगता है। ठीक है, लद्दाख का जो यहाँ पे क्या है, चाइना बॉर्डर लगता है। और ठीक है, और उसके बाद जो क्या है, जो साउथ ईस्ट का पार्ट है Uttarakhand का, वहाँ से क्या है, नेपाल जो कंट्री है उस कंट्री का बॉर्डर लगता है पिथौरागढ़ से होते हुए। ठीक है, उसके बाद स्टूडेंट फिर यहाँ से क्या है, जो जो क्या है Uttarakhand का जो वेस्ट और वेस्ट और साउथ कह सकते हैं, साउथ वेस्ट कह सकते हैं, वहाँ पर क्या है, हरिद्वार के क्या है, हरिद्वार के साउथ में आप कह सकते हैं। और इस तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश का बॉर्डर Uttarakhand से लगता है, नॉर्थ में हिमाचल प्रदेश से लगता है और ईस्ट में चाइना से लगता है। और जो कि क्या है, जो साउथ ईस्ट है, साउथ ईस्ट में नेपाल से लगता है। और जो क्या है, जो कि वेस्ट का पार्ट है, वहाँ पर क्या है, वेस्ट में Uttarakhand जो उत्तर प्रदेश है उससे Uttarakhand की बाउंड्री लगती है। तो स्टूडेंट हमने क्या है, अपने Uttarakhand के पूरे मैप को एक बार समझ लिया और इसके सारे डिस्ट्रिक्ट्स को जो कि थर्टीन डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनको भी हमने एक बार मैप में देख लिया। हमने क्या देखा कि जो गढ़वाल मंडल है उसमें देहरादून आता है, जो देहरादून आप देख सकते हैं जो कि क्या है, Uttarakhand की कैपिटल भी है। और किस में आता है, देहरादून, देहरादून आता है गढ़वाल मंडल में। हरिद्वार, टिहरी गढ़वाल, पौड़ी गढ़वाल, रुद्रप्रयाग, उत्तरकाशी, ये जो सेवन डिस्ट्रिक्ट्स हैं ये सब के सब किस में आते हैं, गढ़वाल मंडल में आते हैं। जबकि और स्टूडेंट जो चमोली है वो भी क्या है, गढ़वाल मंडल में ही आता है। जबकि जो रिमेनिंग बचे हुए जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो सब के सब कुमाऊं मंडल में आते हैं, जैसे कि अल्मोड़ा हो गया, बागेश्वर है, पिथौरागढ़ है और चंपावत है और उधम सिंह नगर है, नैनीताल है, ठीक है। तो ये सब क्या हैं, ये सब कुमाऊं मंडल में आ गए। तो स्टूडेंट हमने Uttarakhand का पूरा मैप देख लिया। उसके बाद हम नेक्स्ट आगे समझते हैं। स्टूडेंट हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में एक बार जितने भी विधानसभा क्षेत्र थे डिस्ट्रिक्ट वाइज हमने पूरे Uttarakhand के उनको देख लिया था। उसमें मैंने आपको बताया था कि देहरादून में दस विधानसभा क्षेत्र हैं। देहरादून में आते हैं विकासनगर, धर्मपुर, देहरादून, राजपुर, मंसूरी और ऋषिकेश, रायपुर, डोईवाला, सहसपुर एवं चकराता। ये सब के सब जो विधानसभा क्षेत्र हैं ये देहरादून के अंतर्गत आते हैं और इनकी संख्या कितनी है, दस है। और स्टूडेंट उसके बाद जो नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट है हरिद्वार, हरिद्वार में जो विधानसभा क्षेत्र हैं उनकी संख्या है ग्यारह, ठीक है। इलेवन जो विधानसभा क्षेत्र हैं वो हरिद्वार में है। हरिद्वार में कौन-कौन से विधानसभा क्षेत्र हैं, रुड़की, पिरान कलियर, मंगलौर और भेल, ज्वालापुर जो कि अनुसूचित जाति के लिए क्या है आरक्षित है, झबरेड़ा जो कि अनुसूचित जाति के लिए इसको आरक्षित किया गया है यहाँ पर सीट को। उसके बाद लक्सर, ये भी हरिद्वार में आता है, खानपुर, हरिद्वार, हरिद्वार ग्रामीण एवं भगवानपुर, ये भी अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित क्षेत्र है यहाँ से। दो स्टूडेंट ये हमने समझा कि हरिद्वार के जो विधानसभा क्षेत्र हैं उनमें क्या है, ग्यारह विधानसभा क्षेत्र हैं। और स्टूडेंट उसके बाद नेक्स्ट आता है टिहरी गढ़वाल। टिहरी गढ़वाल में क्या है? टिहरी गढ़वाल में छः विधानसभा क्षेत्र आते हैं, जिनमें कि टिहरी, धनसाली, देवप्रयाग, नरेंद्र नगर, प्रतापनगर एवं धनोल्टी क्षेत्र आते हैं। उसके बाद स्टूडेंट नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट है पौड़ी गढ़वाल। पौड़ी गढ़वाल में छः विधानसभा क्षेत्र आते हैं, जिसमें कि यमकेश्वर, कोटद्वार, चौबट्टा खाल, लैंसडाउन। आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है स्टूडेंट्स कि बताइए लैंसडाउन कौन से डिस्ट्रिक्ट में आता है Uttarakhand के, तो आप कहेंगे पौड़ी गढ़वाल में आता है। ठीक है, पौड़ी और श्रीनगर ये क्या है, सिक्स इसमें पौड़ी गढ़वाल में जो विधानसभा क्षेत्र है वो है। कौन कौन से हैं पौड़ी गढ़वाल में? यमकेश्वर, कोटद्वार, चौबट्टा खाल, लैंसडाउन, पौड़ी, श्रीनगर। और स्टूडेंट उसके बाद आता है नैनीताल। नैनीताल में कितने विधानसभा क्षेत्र हैं? नैनीताल में छः विधानसभा क्षेत्र हैं, जिसमें से कि लाल कुआं, हल्द्वानी, नैनीताल। नैनीताल क्या है, अनुसूचित जाति के लिए उसमें आरक्षित सीट को आरक्षित किया गया है। रामनगर, भीमताल, कालाढूंगी, ये जो है सिक्स जो विधानसभा क्षेत्र हैं ये नैनीताल में आते हैं। उसके बाद स्टूडेंट नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट है पिथौरागढ़। पिथौरागढ़ में कितने विधानसभा क्षेत्र हैं? पिथौरागढ़ में चार विधानसभा क्षेत्र हैं, जिसमें कि डीडी हाट, पिथौरागढ़, गंगोली हाट और धारचूला आते हैं। स्टूडेंट उसके बाद जो नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट है वो है अल्मोड़ा। अल्मोड़ा में जो विधानसभा क्षेत्र हैं वो कितने हैं? सिक्स हैं। अल्मोड़ा में सिक्स विधानसभा क्षेत्र हैं, जिसमें कि आते हैं द्वारा द्वाराहाट, सल्ट, रानीखेत, अल्मोड़ा, जागेश्वर एवं एवं सोमेश्वर, जिसमें से कि जो सोमेश्वर है उसको अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित किया गया है। स्टूडेंट उसके बाद आता है नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट उधम सिंह नगर। उधम सिंह नगर में नौ विधानसभा क्षेत्र हैं। उधम सिंह नगर में नौ विधानसभा क्षेत्र हैं, जिसमें कि जसपुर, काशीपुर, बाजपुर, जो कि बाजपुर जो है अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित किया गया है, खटीमा, गदरपुर, रुद्रपुर, किच्छा, सितारगंज एवं नानकमत्ता, ये सब क्या हैं, उधम सिंह नगर के जो नौ विधानसभा क्षेत्र हैं इन ये सब उसके अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट है स्टूडेंट जो कि गढ़वाल मंडल की बात हो रही है अब, चमोली। चमोली में क्या है? चमोली में तीन विधानसभा क्षेत्र आते हैं, जिसमें है बद्रीनाथ, कर्णप्रयाग एवं थराली, जिसमें कि थराली को अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित किया गया है। स्टूडेंट उसके बाद कुमाऊं मंडल का ही जो जिला है चंपावत, उसके उसके बारे में बताया गया है कि चंपावत में कितने विधानसभा क्षेत्र हैं। चंपावत में दो विधानसभा क्षेत्र हैं, एक तो खुद चंपावत है और दूसरा क्या है, लोहाघाट।
और उसके बाद नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट आता है स्टूडेंट बागेश्वर, ठीक है। बागेश्वर में दो विधानसभा क्षेत्र हैं, एक तो है कपकोट और दूसरा है बागेश्वर, ठीक है। जबकि बागेश्वर जो है वहाँ पर अनुसूचित जाति के लिए क्या है, एक सीट को आरक्षित रखा गया है। स्टूडेंट उसके बाद जो नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट है वो आता है रुद्रप्रयाग, जो कि गढ़वाल मंडल में आता है। और रुद्रप्रयाग में भी क्या है, दो विधानसभा क्षेत्र हैं। रुद्रप्रयाग में आता है रुद्रप्रयाग और केदारनाथ विधानसभा क्षेत्र। उसके बाद स्टूडेंट जो नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट है जो कि हमारे Uttarakhand के सबसे नॉर्थ में आता है उत्तरकाशी, ठीक है, जो कि गढ़वाल मंडल में आता है। उत्तरकाशी में तीन विधानसभा क्षेत्र हैं। उत्तरकाशी में तीन विधानसभा क्षेत्र हैं, जिसमें कि गंगोत्री, यमुनोत्री एवं पुरोला आते हैं और पुरोला को अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित किया गया है। उसके बाद स्टूडेंट हम देखेंगे कि राज्य की जो 110 तहसीलें हैं, ठीक है, राज्य में क्या हैं, 110 जो तहसीलें हैं और राज्य के जो क्या हैं 95 क्या हैं उसमें ब्लॉक्स हैं। उनको हम देखेंगे कि क्या है, 95 ब्लॉक्स हैं और 110 क्या हैं, तहसीलें हैं। तो स्टूडेंट सबसे पहले यहाँ पर क्या है, उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट को दिया गया है। तो इसमें हम देख लेते हैं कि उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट में क्या है। उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट में छः तहसीलें दी गई हैं, सिक्स तहसीलें दी गई हैं, जिसमें कि क्या है, मोरी है, ठीक है, पहली है मोरी है, दूसरा पुरोला है, जो थर्ड है वो क्या है, वो दी गई है उत्तरकाशी में भटवाड़ी दी गई है, पुरोला है, बड़कोट है, डूंडा है, मोरी है और चिन्याली सैण है। और स्टूडेंट उसके बाद हम नेक्स्ट नेक्स्ट देखते हैं, इसमें हम देखते हैं कि सबसे पहले अल्मोड़ा को देखते हैं। अल्मोड़ा में जो तहसीलों की संख्या है वो कितनी है, बारह है, ठीक है। और अल्मोड़ा की तहसीलों में आती है अल्मोड़ा, रानीखेत, भिकिया भिकियासैंण, सल्ट, चौखुटिया, सोमेश्वर, द्वाराहाट, भनोली, जैती, श्यालदे, धौलछीना व लमगड़ा, ये सब क्या हैं, अल्मोड़ा की बारह तहसीलें हैं। उसके बाद स्टूडेंट जो नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट आता है वो है नैनीताल। नैनीताल में कितनी तहसीलें हैं, नौ तहसीलें हैं, जिसमें कि क्या है, नैनीताल, हल्द्वानी, रामनगर, धारी, कुशिया कटौली, कालाढूंगी, बेताल घाट, लाल कुआं एवं ओकल ओकल ओखलकांडा, ये क्या है, ओखलकांडा, ये जो नौ तहसीलें हैं ये नैनीताल में आती हैं। स्टूडेंट उसके बाद जो नेक्स्ट है वो है पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट। पिथौरागढ़ में थर्टीन तहसीलें हैं, तेरह तहसीलें हैं, जिसमें कि पिथौरागढ़, मुंशियारी, धारचूला, डीडीहाट, गंगोलीहाट, बेरीनाग, बंगापानी, गढ़ाई गंगोली, देवलथल, कनाली छीना, थल, तेजम एवं पांखू हैं। स्टूडेंट, उसके बाद जो नेक्स्ट जिला है, जो नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट है वो है चमोली। चमोली में भी क्या है, बारह तहसीलें दी गई हैं, जिसमें से कि चमोली, जोशीमठ, कर्णप्रयाग, थराली, पोखरी, गैरसैंण, घाट, जिलासू और आदि बद्री भी क्या है, चमोली डिस्ट्रिक्ट में ही उसकी तहसील है। तो हमने पढ़ा कि चमोली में कि, कितने चमोली में बारह क्या हैं, तहसीलें हैं, जिसमें हमने पढ़ा कि चमोली में क्या क्या आता है, चमोली, जोशीमठ, कर्णप्रयाग, थराली, पोखरी, गैरसैंण, ये सब किस में आते हैं, चमोली में आते हैं। स्टूडेंट, जो गैरसैंण है वो Uttarakhand की क्या है, समर कैपिटल है। कई बार इस पर क्या होता है, कई बार ये क्वेश्चन आ जाता है, तो इसीलिए आपसे पूछा जा सकता है कि गैरसैंण Uttarakhand के कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, तो गैरसैंण चमोली डिस्ट्रिक्ट में है। जिलासू आदि बद्री कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, तो आदि बद्री भी क्या है, चमोली डिस्ट्रिक्ट में है। उसके बाद स्टूडेंट हम नेक्स्ट पढ़ते हैं उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट को। उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट में भी क्या है, छह तहसीलें दी गई हैं, जिसमें कि डूंडा, भटवाड़ी, पुरोला, बड़कोट, मोरी व चिन्याली सोड़ है। उसके बाद स्टूडेंट नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट आता है पौड़ी गढ़वाल। पौड़ी गढ़वाल में बारह तहसीलें हैं, उसमें से भी पौड़ी है, श्रीनगर है, थलीसैंण है, कोटद्वार है। कोटद्वार किस में आता है, कोटद्वार पौड़ी गढ़वाल में आता है। धूमाकोट, धूमाकोट किस में आता है, ये भी पौड़ी गढ़वाल में आता है। स्टूडेंट आप ध्यान रखिएगा, एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है कि जो लैंसडाउन है वो कौन से ज़िले में आता है Uttarakhand के, तो लैंसडाउन पौड़ी गढ़वाल में आता है। यमकेश्वर, चौबट्टा खाल, सतपुली, चाकीसैंण और जाखड़ी खाल और बीरो खाल, ये सब के सब क्या हैं, पौड़ी गढ़वाल की ही बारह तहसीलें हैं। स्टूडेंट उसके बाद हम नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट को देखते हैं टिहरी गढ़वाल। टिहरी गढ़वाल में बारह क्या हैं, बारह तहसीलें हैं, जिसमें कि टिहरी, प्रतापनगर, नरेंद्र नगर, देवप्रयाग, धनसाली, जाखड़ीधार, धनौल्टी, कंडीसैंण, गजा, नैनबाग, कीर्तिनगर व बालगंगा आते हैं। ठीक है, आपसे पूछा जाए कि बताइए बालगंगा कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, तो आप कहेंगे बालगंगा टिहरी डिस्ट्रिक्ट में है, टिहरी गढ़वाल में है। देवप्रयाग कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो आप कहेंगे देवप्रयाग टिहरी गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट में आता है। स्टूडेंट उसके बाद हम नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट की बात करते हैं देहरादून डिस्ट्रिक्ट। देहरादून में सात तहसीलें हैं, जिसमें कि चकराता, देहरादून, विकासनगर, ऋषिकेश, त्यूनी, कालसी व डोईवाला आदि तहसीलें आती हैं। स्टूडेंट आपसे पूछा जा सकता है कि बताइए ऋषिकेश कौन से डिस्ट्रिक्ट के अंडर आता है, कौन से डिस्ट्रिक्ट की तहसील है, तो ये क्या है, ऋषिकेश देहरादून डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक तहसील है। फिर आता है नेक्स्ट हमारा उधम सिंह नगर। उधम सिंह नगर में ए, में एट तहसीलें हैं, आठ तहसीलें हैं। इसमें से काशीपुर, किच्छा, खटीमा, सितारगंज, बाजपुर, जसपुर, गदरपुर व रुद्रपुर, ये क्या है, आठ तहसीलें उधम सिंह नगर के अंदर आती हैं। स्टूडेंट उसके बाद जो नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट है वो है बागेश्वर। और बागेश्वर में क्या है, सिक्स तहसीलें दी गई हैं, जिसमें कि बागेश्वर, कपकोट, गरुण, कांडा, दुगनाकरी, नाकुरी और काफलीगैर, ये सब क्या है, बागेश्वर की छह तहसीलें हैं। स्टूडेंट उसके बाद नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट आता है चंपावत। चंपावत में पांच तहसीलें हैं, जिसमें कि क्या है, चंपावत, पाटी, पूर्णागिरी, लोहाघाट व बाराकोट। ये पूछा जाए कि पूर्णागिरी का जो धार्मिक स्थल है वो कौन से ज़िले में आता है, पूर्णागिरी चंपावत ज़िले में आता है, पाटी चंपावत ज़िले में आती है, लोहाघाट चंपावत ज़िले में आता है और बाराकोट भी चंपावत ज़िले में आता है। चंपावत ज़िले में क्या है, ये पांच तहसीलें हैं, जिसमें चंपावत, पाटी, पूर्णागिरी, लोहाघाट व बाराकोट आदि तहसीलें आती हैं। स्टूडेंट उसके बाद जो नेक्स्ट जिला आता है, नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट आता है वो है रुद्रप्रयाग। रुद्रप्रयाग में क्या है, फोर, फोर तहसीलें हैं, चार तहसीलें हैं, जिसमें कि रुद्रप्रयाग, ऊखीमठ, जखोली और बसु केदार। आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि बताइए बसु केदार कहाँ पर है। बसु केदार जो है वो रुद्रप्रयाग की एक तहसील है। स्टूडेंट फिर नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट आता है हरिद्वार। हरिद्वार में कितनी तहसीलें हैं, हरिद्वार में भी चार तहसीलें हैं, जिसमें कि हरिद्वार, लक्सर, रुड़की और भगवानपुर आते हैं। तो स्टूडेंट हरिद्वार में कितनी तहसीलें हैं, हरिद्वार में चार तहसीलें हैं, हरिद्वार, लक्सर, रुड़की और भगवानपुर। स्टूडेंट तो ये थे हमने कि हमारे Uttarakhand राज्य की जो है, Uttarakhand स्टेट की 110 तहसीलें, इनको हमने इसमें स्टडी कर लिया। इनका एक बार हमने क्या है, इनको हमने बाय नेम एक बार हमने इनको पढ़ लिया। और स्टूडेंट उसके बाद क्या है, Uttarakhand स्टेट में 95 ब्लॉक्स हैं, ठीक है, जिसमें से कि जो अल्मोड़ा में ब्लॉक्स हैं, अल्मोड़ा में ग्यारह ब्लॉक्स हैं, जिसमें श्यालदे, चौखुटिया, भिकियासैंण, ताड़ीखेत, सल्ट, द्वाराहाट, लमगड़ा, धौला देवी, हवालबाग, ताकुला और भैंसिया छाना, ये सब क्या है, अल्मोड़ा के ग्यारह ब्लॉक हैं, इलेवन ब्लॉक हैं। उसके बाद स्टूडेंट नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट आता है नैनीताल। अब हम बात कर रहे हैं ब्लॉक्स की, ठीक है, Uttarakhand में क्या है, अब हम बात कर रहे हैं कि टोटल कितने ब्लॉक्स हैं।
टोटल 95 ब्लॉक्स हैं। और अब हम पढ़ रहे हैं नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में एट ब्लॉक्स हैं, ठीक है, जिसमें कि हल्द्वानी, रामनगर, भीमताल, रामगढ़, कोटबाग, कोटाबाग, बेताल घाट, धारी व ओखलकांडा आदि आते हैं। स्टूडेंट उसके बाद नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट लेते हैं पिथौरागढ़। पिथौरागढ़ में आठ ब्लॉक हैं, जिसमें कि मुंशियारी, धारचूला, बेरीनाग। स्टूडेंट आपसे पूछा जा सकता है कि बताइए बेरीनाग कौन से डिस्ट्रिक्ट में आता है Uttarakhand में, तो बेरीनाग पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट में आता है। डीडी हाट, कनाली चीना, गंगोली हाट, मूनाकोट व पिथौरागढ़, ये सब के सब जो ब्लॉक्स हैं, सबके सब जो विकास खंड हैं, ये किस में आते हैं, ये पिथौरागढ़ में आते हैं। अब नेक्स्ट पढ़ते हैं चमोली को। चमोली में क्या है, चमोली में भी एट ब्लॉक्स हैं, आठ विकास खंड हैं, जिसमें कि चमोली में ही क्या आता है, जोशीमठ आता है, दशोली, घाट, कर्णप्रयाग, नारायण बगड़, थराली, देवाल व गैरसैंण, ये सब क्या है, चमोली डिस्ट्रिक्ट में आते हैं। और स्टूडेंट उसके बाद जो उत्तरकाशी है, उत्तरकाशी में क्या है, छः विकासखंड आते हैं, सिक्स ब्लॉक्स आते हैं, जिसमें कि मोरी, पुरोला, नौगांव, डूडा, चिन्याली सौड़ व भटवाड़ी आते हैं। स्टूडेंट उसके बाद नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट है पौड़ी गढ़वाल। पौड़ी गढ़वाल में क्या है, पौड़ी गढ़वाल में फिफ्टीन ब्लॉक्स आते हैं, जिसमें कि थली सैण है, कलजी खाल है, पौड़ी गढ़वाल है, पाबो, कोट, लैंसडाउन, दुगड्डा, वीरोखाल और रिखड़ी खाल और द्वारी खाल, यमकेश्वर, पोखड़ा, नौनी डांडा, खिरसू व पड़ाखेत, ये सब क्या हैं, पौड़ी गढ़वाल के पंद्रह ब्लॉक हैं, पंद्रह विकास खंड हैं। उसके बाद स्टूडेंट जो नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट आता है वो है टिहरी गढ़वाल। टिहरी गढ़वाल में दस ब्लॉक आते हैं, जिसमें कि टिहरी, प्रतापनगर, चंबा, जौनपुर, नरेंद्र नगर, देवप्रयाग। देवप्रयाग भी किसका ब्लॉक है, टिहरी गढ़वाल का। कीर्तिनगर, धनसाली, जाखड़ीधार व धौलधार, ये सब ब्लॉक्स किसके हैं, ये सब ब्लॉक टिहरी गढ़वाल के हैं और टिहरी गढ़वाल में टोटल दस ब्लॉक आते हैं। स्टूडेंट उसके बाद आता है हमारा देहरादून डिस्ट्रिक्ट। और देहरादून डिस्ट्रिक्ट में कितने ब्लॉक्स हैं, देहरादून डिस्ट्रिक्ट्स में सिक्स ब्लॉक्स हैं, जिसमें कि रायपुर, डोईवाला, विकासनगर, चकराता, कालसी व सहसपुर, ये सब क्या है, देहरादून के छः विकासखंड हैं, देहरादून के छः ब्लॉक हैं। उसके बाद स्टूडेंट नेक्स्ट आता है उधम सिंह नगर। उधम सिंह नगर में क्या है, सेवन ब्लॉक्स हैं, जिसमें कि जसपुर, काशीपुर, बाजपुर, गदरपुर और रुद्रपुर। ये सब क्या हैं? ये सात ब्लॉक्स आते हैं, सात विकासखंड उधम सिंह नगर आते हैं, उधम सिंह नगर में आते हैं, जिसमें कि हमने पढ़ा जशपुर, काशीपुर, बाजपुर, गदरपुर, रुद्रपुर, सितारगंज और सितारगंज और खटीमा। ठीक है, ये सब क्या हैं? उधम सिंह नगर के सेवन ब्लॉक्स हैं, सेवन विकास खंड हैं, जिसमें हमने देखा जशपुर, काशीपुर, बाजपुर, गदरपुर, रुद्रपुर, रुद्रपुर, सितारगंज और खटीमा। स्टूडेंट, उसके बाद जो नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट आता है वो है बागेश्वर। बागेश्वर में तीन ब्लॉक्स आते हैं, तीन विकास खंड आते हैं, जिसमें कि क्या है, बागेश्वर है, कपकोट है और गरुड़ है। बागेश्वर है, कपकोट है और गरुड़ है। ठीक है, ये किस में आते हैं? ये तीन जो ब्लॉक हैं ये बागेश्वर में आते हैं, बागेश्वर, कपकोट और गरुड़। उसके बाद स्टूडेंट नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट है चंपावत। ठीक है, चंपावत में क्या है, चार, चंपावत में चार ब्लॉक्स आते हैं, फोर ब्लॉक्स आते हैं, जिसमें कि चंपावत है, लोहाघाट आता है, बाराकोट आता है और पाटी आती है। ये सब क्या हैं, चंपावत के चार ब्लॉक्स हैं, चंपावत के फोर विकास खंड हैं, चंपावत, लोहाघाट, बाराकोट और पाटी। उसके बाद स्टूडेंट जो नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट है वो है वो है इसमें रुद्रप्रयाग। रुद्रप्रयाग में क्या है, तीन ब्लॉक्स आते हैं। ठीक है, रुद्रप्रयाग में क्या है, तीन ब्लॉक्स आते हैं, जिसमें कि ऊखीमठ, ठीक है, ऊखीमठ, अगस्त्य मुनि और जखोली आते हैं। स्टूडेंट एग्जाम में ये क्वेश्चन आ सकता है, आपसे ये पूछा जा सकता है कि बताइए अगस्त्य मुनि जो है वो कौन से ज़िले में है, तो आप बताएंगे कि अगस्त्य मुनि कहाँ पर है, अगस्त्य मुनि रुद्रप्रयाग में है। स्टूडेंट इस क्वेश्चन को ध्यान रखें, कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है अगस्त्य मुनि क्या है, किसका ब्लॉक है, या अगस्त्य मुनि जो प्लेस है वो Uttarakhand के किस डिस्ट्रिक्ट में आता है, तो अगस्त्य मुनि रुद्रप्रयाग में आता है। और रुद्रप्रयाग में ही क्या है, तीन ब्लॉक हैं, ऊखीमठ, अगस्त्य मुनि व जखोली। और स्टूडेंट उसके बाद जो हमारा लास्ट डिस्ट्रिक्ट बचता है जो कि क्या है, हरिद्वार है। अब हम देखते हैं कि जो हरिद्वार है, हरिद्वार में भी क्या है, सिक्स ब्लॉक्स हैं, छः विकास खंड हैं, जिसमें कि हरिद्वार में क्या कौन कौन से विकास खंड आते हैं, रुड़की, भगवानपुर, रुड़की, भगवानपुर, नारसन, ठीक है, नारसन जिसे कि कुरही भी कहा जाता है, और बहादराबाद, लक्सर, ठीक है, लक्सर व खानपुर। ये सब क्या हैं, ये सब हरिद्वार के छः ब्लॉक हैं, छः विकास खंड हैं, जिसमें कि रुड़की, भगवानपुर और उसके बाद क्या है नारसन, जिसे कि कुरही भी कहते हैं, बहादराबाद और लक्सर और खानपुर। ये जो छः विधानसभा छः क्या है विकास खंड है, छः ब्लॉक्स हैं। ये किसके हैं? ये हरिद्वार के अंतर्गत आते हैं। रुड़की, भगवानपुर, नारसन, कुरही, बहादराबाद, लक्सर व खानपुर, जिसमें से कि नारसन को ही, नारसन का ही दूसरा नाम है कुरही। स्टूडेंट, तो यहाँ पर हमने अपने इस लेक्चर में आज क्या है Uttarakhand के जितने भी क्या है एक बार फिर से पूरा बेसिक Introduction ले लिया हमने, क्या है इसमें पूरे अपने मैप को समझा Uttarakhand के, उसके बाद कुमाऊं और गढ़वाल मंडल के सारे डिस्ट्रिक्ट्स को समझा, उसके बाद हमने Uttarakhand राज्य की जो 110 तहसीलें हैं उन सबको हमने प्रत्येक डिस्ट्रिक्ट में कितनी तहसीलें हैं इनको क्या है उनके नामों को स्टडी किया। उसके बाद हमने Uttarakhand राज्य में क्या है जो 95 Blocks हैं उनको भी क्या है एक बार बाय नेम उनको देख लिया, उनको स्टडी कर लिया। स्टूडेंट, उसके बाद अपने नेक्स्ट लेक्चर से हम वन लाइनर्स को स्टार्ट करेंगे जो कि इस बुक में दिए गए हैं। स्टूडेंट, ये क्या है थोड़ा बोरिंग लग सकता है आपको, लेकिन क्या है ये बहुत ज़रूरी है, इससे आपको धीरे धीरे क्या है आप फैमिलियर हो जाएंगे। तो ये आपको जब स्टेट से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे, जीके के क्वेश्चन होंगे, तो ये आपको बहुत हेल्प प्रोवाइड कराएंगे उनको सॉल्व करने में। अगर क्या है बेसिक Introduction के लिए ये जानना ज़रूरी था, ठीक है। तो अभी का लेक्चर यहीं पर रखते हैं स्टूडेंट्स, और उसके बाद हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में वन लाइनर्स को स्टार्ट करेंगे। I hope student कि आपको समझ में आया हो, और अगर कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thanks for watching.